हेलो my dear student, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम देख रहे हैं class 12 की biology का चैप्टर नंबर 6 वंशागत का आणविक आधार। आज का जो टॉपिक है वह है जीन अभिव्यक्ति का नियमन। यहाँ पे जो पहला शब्द है वह है जीन। जीन किसे कहते हैं पहले इसको समझते हैं। जीन की अगर बात करते हैं तो हम बात करते हैं किसकी, कोशिका की। आप फिगर में देख रहे हैं कोशिका के मध्य में जो यूकैरियोटिक कोशिका होती है उसके मध्य में एक केंद्रक होता है जिसको न्यूक्लियस कहते हैं, और इसमें धागेनुमा संरचनाएं पाई जाती हैं जिसको क्रोमैटिन कहते हैं। और कोशिका विभाजन के समय यही गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम में बदल जाती हैं। तो जो क्रोमैटिन धागे होते हैं फिगर के अनुसार जब देखते हैं तो यह बने होते हैं एक प्रोटीन से जिसको हिस्टोन प्रोटीन कहते हैं, और उस प्रोटीन को एक धागेनुमा संरचना घेरे रहती है जिसको हम क्या कहते हैं, डीएनए। डीएनए दो कुंडली से, दो श्रृंखलाओं से मिलकर बना होता है, और डीएनए का मॉडल भी आप पढ़े होंगे, और नहीं जानते हैं तो इस आप प्लेलिस्ट में इस चैप्टर के शुरू में ही आप देख सकते हैं इसको। तो डीएनए के जो खंड होते हैं, ध्यान से समझिएगा, डीएनए के जो खंड होते हैं उसी में आनुवांशिक लक्षण छुपे होते हैं, और डीएनए के प्रत्येक खंड को जिसमें आनुवांशिक लक्षण होते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, जीन। परिभाषा बहुत सिंपल सी है, डीएनए के वे खंड जिनसे आनुवांशिक लक्षण प्रकट होते हैं या पाए जाते हैं उसे हम जीन कहते हैं। अब बात होती है अभिव्यक्ति कि ये जीन अपने लक्षण को प्रकट कैसे करते हैं। तो जो ये पूरा चैप्टर है वंशागत का आणविक आधार एक मूल सिद्धांत के ऊपर टिका हुआ है जिसको सेंट्रल डोगमा कहते हैं। यह मूल सिद्धांत परीक्षा में पूछा भी जाता है। तो इस मूल सिद्धांत का जो कंसेप्ट है वो बहुत आसान है, और इससे ये क्लियर हो जाता है कि जीन कैसे अपने लक्षण प्रकट करते हैं। तो जो मूल सिद्धांत की बात है वो ये कहता है कि डीएनए जब अपनी ही कॉपी बना ले तो उसको हम प्रतिकृति कहते हैं, इंग्लिश में कहें तो रिप्लिकेशन। जैसे आप फोटो स्टेट के दुकान में गए, मार्कशीट दी, उसकी कई कॉपी बन गई, तो जो मशीन है वो उसकी कॉपी बना दे रही है सेम कैसे मार्कशीट की तरह। तो यह प्रक्रिया क्या कहलाई, रिप्लिकेशन, प्रतिकृति कहलाया। जब यही डीएनए अनुलेखन करके, जिसको ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, डीएनए से किसका निर्माण कर दे, आरएनए का निर्माण करता है, एमआरएनए का निर्माण करता है, तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, अनुलेखन कहलाती है। क्यों? क्योंकि कोशिका से डीएनए बाहर नहीं जाता, वह अपने आनुवांशिक लक्षण को प्रकट करने के लिए एमआरएनए बनाता है जिसको दूत आरएनए कहते हैं। यह दूत कहाँ जाता है, कोशिका द्रव्य में बाहर, न्यूक्लियस से बाहर जाता है, कोशिका द्रव्य में जाता है, और वह किसका निर्माण करता है, प्रोटीन का निर्माण करता है।
तो डीन का, डीएनए का मतलब हुआ जीन, और जब यह जीन अपने लक्षण प्रकट करता है किस रूप में, प्रोटीन के रूप में, तो इसी को हम क्या कहते हैं, अभिव्यक्ति, यानी जीन ने अपने लक्षण को प्रकट किया। अब इस प्रोटीन के बनने की प्रक्रिया को हम नियंत्रित, यानी वो कोशिका के अंदर कैसे नियंत्रित होता है, इसको हम समझेंगे। इस, इसको नियंत्रित करने के लिए डीएनए क्या करता है, आपके जो एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है वो चार चरण दिए हुए हैं। वो चार चरण क्या हैं यहाँ हम देखते हैं। जो हेडिंग है यूकैरियोटिक कोशिका, एनसीईआरटी में शुद्ध हिंदी में यूकैरियोटिक को क्या कहा, सुकेंद्रकी कहा, के नियमन के स्तर कि कैसे जीन के जो लक्षण होते हैं वह कोशिका नियंत्रित करती है, रेगुलेट करती है, जिससे कि आनुवांशिक लक्षण कम प्रकट हों, ज़्यादा प्रकट हों, या हो सके ये लक्षण प्रकट ही ना हों। जो पहली बात होती है, जो एनसीईआरटी का जो पहला हेडिंग है, जो पहला स्तर है कोशिका के अंदर, वो है अनुलेखन स्तर पे। अनुलेखन क्या होता है, डीएनए से आरएनए का निर्माण। तो क्लियर हो गया, ये डीएनए का से जो आरएनए का निर्माण होता है वह होता है कोशिका के जो केंद्रक होता है न्यूक्लियस के अंदर। तो होता क्या है कि डीएनए के अनुलेखन से बने आरएनए को प्राथमिक दूत आरएनए कहते हैं। तो ये परिभाषा क्या कर रही है कि जब डीएनए जो आरएनए बनाता है उसको हम एमआरएनए नहीं कहते, उसको हम पहले क्या कहते हैं, प्राथमिक दूत आरएनए, प्राइमरी मैसेंजर आरएनए। ये क्या होता है, यह पूरी तरीके से कंप्लीट एमआरएनए नहीं होता। यह क्या होता है, ये प्राथमिक होता है, जब इसकी प्रोसेसिंग संसाधन हो जाता है तो वो एमआरएनए बनता है। अब आपको एक महत्वपूर्ण यहाँ बात जरूर बता दें, ये यूकैरियोटिक कोशिका में है। यूकैरियोटिक कोशिका में डीएनए से प्राइमरी एमआरएनए बनता है, लेकिन जो प्रोकैरियोटिक होती हैं जैसे बैक्टीरिया, जीवाणु, इनमें क्या होता है कि सीधा डीएनए किसका निर्माण कर देता है, एमआरएनए का निर्माण कर देता है। वहाँ संसाधन या तो प्राथमिक दूत आरएनए का निर्माण नहीं होता। ये महत्वपूर्ण बात थी, इसको समझ लेते हैं। अब अनुलेखन से किसका निर्माण होता है, प्राथमिक दूत आरएनए का। यही दूत आरएनए एमआरएनए बनता है और फिर जाके प्रोटीन बनाता है। तो आप खुद सोचिए कि अगर डीएनए में जो अनुलेखन हो रहा है, जो आरएनए का निर्माण हो रहा है, अगर उसको हम तेज कर देंगे तो ज़्यादा एमआरएनए बनेंगे या दूत आरएनए बनेंगे, या हम क्या कर दें, उस प्रक्रिया को धीरे कर दें तो धीरे धीरे आरएनए बनेंगे, या उस प्रक्रिया को रोक दें किसी की सहायता से तो आरएनए का निर्माण ही नहीं होगा। तो वो कौन सी चीज़ है जो डीएनए को नियंत्रित करती है? वो होता है कि डीएनए के अनुलेखन को नियंत्रित करने के लिए डीएनए बंधनी प्रोटीन्स होते हैं।
ध्यान से समझिएगा, डीएनए में जो अनुलेखन यानी आरएनए का जो निर्माण होता है उसको डीएनए बंधनी प्रोटीन क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं। इसको इंग्लिश में कहें तो डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन। ये डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन क्या करते हैं कि जो डीएनए का सूत्र होता है, धागा होता है, उसी में क्या हो जाएंगे, लिपट जाएंगे। अगर हम बात करते हैं यह डीएनए का धागा है और इसका अनुलेखन होना है, इस डीएनए के धागे से किसका निर्माण होना है, आरएनए का निर्माण होना है। लेकिन आरएनए के निर्माण के समय ही उसी में आके क्या आ जाएंगे, ये प्रोटीन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ये प्रोटीन का मॉलिक्यूल आ जाएगा और जुड़ जाएगा, जिससे कि आरएनए का निर्माण क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। या अगर ये प्रोटीन यहाँ से हट गया तो आरएनए का निर्माण तेज़ी से हो जाएगा, सक्रिय हो जाएगा। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम बाइंडिंग प्रोटीन से किसको नियंत्रित कर सकते हैं, अनुलेखन को। अब इस बाइंडिंग प्रोटीन से क्या होता है, इसमें देखते हैं, इसकी सहायता से जीन को सक्रिय या निष्क्रिय कर सकते हैं। अगर प्रोटीन जुड़ गया तो निष्क्रिय हो गया, प्रोटीन हट गया तो क्या हो गया, वो सक्रिय हो गया। या अनुलेखन की दर को बढ़ा या घटा सकते हैं। जो आरएनए बन रहा है उसकी दर को हम बढ़ा भी सकते हैं और क्या कर सकते हैं, घटा भी सकते हैं। ज़्यादा तेज़ी से आरएनए का निर्माण भी हो सकता है केंद्रक के अंदर, या तो हम क्या कर सकते हैं, आरएनए के निर्माण को धीरे कर सकते हैं। किसकी सहायता से, वो बाइंडिंग प्रोटीन यानी बंधनी प्रोटीन की सहायता से। ये बात आप समझ लिए होंगे। अब हम दूसरी बात करते हैं संसाधन स्तर पे, संसाधन एट प्रोसेसिंग लेवल। अब ये संसाधन क्या होता है इसको समझते हैं, ताकि आप समझ सकें कि इसको हम कैसे नियंत्रित करते हैं या केंद्रक यानी कोशिका कैसे नियंत्रित करती है। तो जो यहाँ पे डिस्कशन हुआ कि डीएनए से जो पहले बनता है उसको हम क्या कहते हैं, प्राथमिक दूत आरएनए, प्राइमरी एमआरएनए कहते हैं। उसको अभी एमआरएनए नहीं कहते हैं। क्यों नहीं कहते इसको समझते हैं। फिगर में आप देखिएगा, जो प्राथमिक दूत आरएनए होता है उसके आरएनए के खंड में छोटे-छोटे भाग होते हैं। तो डीएनए से क्या बना, दूत आरएनए बना। तो दूत आरएनए में छोटे-छोटे खंड होते हैं जिसको हम क्या कहते हैं, एक्सॉन और इंट्रॉन्स कहते हैं। अब ये एक्सॉन और इंट्रॉन्स क्या होते हैं तो समझते हैं। तो आरएनए के वे खंड, ध्यान से समझिएगा, आरएनए के वे खंड जो प्रोटीन का निर्माण करने में सहायक होते हैं वो एक्सॉन कहलाते हैं, और आरएनए के वे खंड जो प्रोटीन नहीं बनाते हैं उनको हम इंट्रॉन्स कहते हैं। तो जो ये आरएनए है इसमें वो खंड जो प्रोटीन बना रहे हैं एक्सॉन हुए, जो नहीं बना रहे इंट्रॉन। जो नहीं बना रहे अब इनका काम प्राथमिक दूत आरएनए में नहीं है, इनको हटाना है। तो जब हम क्या करते हैं कि जो प्राथमिक एमआरएनए है उससे वे खंड जो प्रोटीन नहीं बनाते यानी इंट्रॉन्स को हम जब हटा देते हैं और केवल एक्सॉन को ही आपस में जोड़ देते हैं तो यही क्या कहलाता है, प्रोसेसिंग, जिसको हम क्या कहते हैं, कहते हैं स्प्लाइसिंग।
तो प्रोसेसिंग को, संसाधन को का मतलब क्या हुआ कि जो प्राथमिक दूत आरएनए है उसके इंट्रॉन्स को हटा के एक्सॉन को आपस में जोड़ देते हैं। अब जो ये आरएनए बना उसको हम क्या कहते हैं, एमआरएनए। तो परिभाषा देखते हैं, प्राथमिक एमआरएनए का एमआरएनए में बदलना क्या कहलाता है, संसाधन कहलाता है। अब इसको नियंत्रित कैसे करते हैं कोशिका के अंदर, इसको समझते हैं। संसाधन के समय एमआरएनए के अणु को विघटित या संसाधन की दर को बढ़ा या घटा सकते हैं। यहाँ बात कह रहा है कि जब एमआरएनए का अणु का विघटित, जो प्राथमिक दूत आरएनए से एमआरएनए बन रहा है, ठीक है, अब क्या करना है कि उस एमआरएनए की अगर ज़रूरत नहीं है कोशिका को तो वो क्या कर देगा, विघटित कर देगा, उस एमआरएनए के टुकड़े टुकड़े करके नष्ट कर देगा। या तो जो एमआरएनए की बनने की दर है उसको क्या कर देगा, बढ़ा देगा कि दूत आरएनए से जल्दी जल्दी एमआरएनए बने और प्रोटीन का निर्माण हो। या तो दर क्या कर देगा, घटा देगा, जब उसको प्रोटीन की बहुत कम आवश्यकता होगी वो धीरे धीरे एमआरएनए का निर्माण करेगा या संसाधन करेगा। तो इस तरीके से इस जीन को क्या किया जाता है, जीन के लक्षणों को नियंत्रित किया जाता है। अब हम तीसरे टॉपिक पे आते हैं, तीसरे हेडिंग पे, एमआरएनए का केंद्रक से कोशिका प्रवण में अभिगमन। ये शुद्ध हिंदी है, थोड़ा हम इसको सामान्य तौर से हम लोग समझते हैं। एमआरएनए बन गया, कहाँ बन गया, केंद्रक के अंदर बन गया, जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं। अब वह केंद्रक से कहाँ जाएगा, कोशिका द्रव्य में। कोशिका द्रव्य को इंग्लिश में साइटोप्लाज्म कहते हैं। कोशिका प्रवण, कोशिका प्रवण यानी इसको साइटोप्लाज्म कहा गया, कोशिका द्रव्य कहा गया एनसीईआरटी में। और अभिगमन यानी कि जो एमआरएनए बन गया केंद्रक से, अब वह कहाँ आ जाएगा, कोशिका द्रव्य में, साइटोप्लाज्म में आएगा। और इसकी भी स्पीड को हम नियंत्रित करके या एमआरएनए को आने ही न दें या कम मात्रा में आने दें, तो इससे भी क्या करते हैं, प्रोटीन के निर्माण को हम नियंत्रित कर सकते हैं, जीन के लक्षण को हम नियंत्रित कर सकते हैं। कैसे, अब देखते हैं। केंद्रक में छिद्र में स्थित प्रोटीन्स एमआरएनए का कोशिका द्रव्य में जाने को नियंत्रित करते हैं। अब हम बात करते हैं किसमें, केंद्रक के छिद्र क्या होते हैं। केंद्रक क्या होता है, कोशिका द्रव्य में साइटोप्लाज्म में मध्य में पाया जाता है और वह कैसी संरचना होती है, फुटबॉल की तरह। फुटबॉल में मान लीजिए उसमें छोटे-छोटे छेद है, तो वो जो छोटे-छोटे छेद है फुटबॉल के, वो क्या कहलाते हैं, केंद्रक छिद्र। केंद्रक छिद्र से फायदा क्या होता है कि केंद्रक कोशिका द्रव्य से क्या करती है, आपसी संबंध बना लेती है। जैसे आपके घर में खिड़की है, दरवाजे हैं, तो आप क्या करते हैं, एक कमरे से दूसरे कमरे में आ जा सकते हैं, संबंध है, दूसरे से जुड़ाव है। उसी तरीके से केंद्रक का कोशिका द्रव्य से लगाव जुड़ाव होता है, किसके किसके द्वारा, वह होता है केंद्रक छिद्र के द्वारा, जिसको न्यूक्लियर पोर कहते हैं। अब एमआरएनए तो बन गया, कहाँ, न्यूक्लियस में। अब इसको जाना है कोशिका द्रव्य में, तो केंद्रक के जो पोर होते हैं, छिद्र होते हैं, उन्हीं के पास क्या होते हैं, प्रोटीन्स के मॉलिक्यूल होते हैं।
वो ये डिसाइड करते हैं, वो निर्धारित करते हैं कि किस पदार्थ को बाहर जाना है, किसको अंदर जाना है। तो वो चाहें तो एमआरएनए को पकड़ सकते हैं, भाई तुम मत जाओ, या वो ये कह सकते हैं कि तुम जाओ या तेज़ी से जाओ। तो ये निर्धारित करते हैं कौन, वो प्रोटीन्स जो कि केंद्रक के छिद्रों के पास होते हैं और वो उसके अभिगमन जाने की गति को क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं। ये तीसरा तरीका था। और जो चौथा है, लास्ट है, वह है स्थानांतरी स्तर पे, एट ट्रांस ट्रांसलेशन लेवल। स्थानांतरी यानी जबकि एमआरएनए से किसका निर्माण होता है, प्रोटीन का निर्माण होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, रूपांतरण कहते हैं, या इसी को हम स्थानांतरण कहते हैं, या इसी को हम क्या कहते हैं, भाषांतरण कहते हैं। कि जब आरएनए से प्रोटीन का निर्माण होता है तो उसको हम रूपांतरण कहते हैं। अब इसको समझते हैं। राइबोसोम से जुड़े एमआरएनए से बने पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला के बनने की दर को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। बात हो रही है राइबोसोम की, फिर बात हो रही है एमआरएनए की, फिर बात हो रही है पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला की। अब थोड़ा हम प्रोटीन के निर्माण की तरफ जाते हैं, क्योंकि इसको समझ लेंगे तो हम समझ लेंगे कि कैसे नियंत्रित होता है। एमआरएनए बन गया, बाहर कोशिका द्रव्य में आया, और जैसे कोशिका द्रव्य में आया वो उसकी मुलाकात किससे होती है, राइबोसोम से। और राइबोसोम क्या करता है, उसके फाइव डैश सिरे पे आके बन जाता है। और जैसे फाइव डैश सिरे पे आके बन गया, अब क्या करता है, वह जो एमआरएनए में कोडॉन्स हैं उसी के अनुसार प्रोटीन का निर्माण करता है, यानी एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का निर्माण करता है। तो यहाँ ध्यान से समझिएगा कि प्रोटीन की बात करें या पॉलीपेप्टाइड कहें तो दोनों एक ही चीज़ है। प्रोटीन के जो मॉलिक्यूल होते हैं वो छोटे-छोटी इकाई से मिलते हैं जिसको एमिनो एसिड कहते हैं, और एमिनो एसिड जब कई जुड़ जाते हैं उसको पॉलीपेप्टाइड कहते हैं श्रृंखला। तो होता क्या है कि जो एमआरएनए राइबोसोम से एमआरएनए जुड़ गया, अब उसके कोड के अनुसार किसका निर्माण होगी, प्रोटीन की श्रृंखला का बनना शुरू हो जाएगा, राइबोसोम बनाएगा। किसकी सहायता से, trna. ये सब, अ, प्रोटीन के निर्माण में आप इस प्लेलिस्ट में, इस, अ, चैप्टर में जाइएगा और क्या भाषांतरण या रूपांतरण को डिटेल से समझना होगा तो इस वीडियो को अंदर जाके देख लेंगे तो आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब क्या होता है कि जैसे एमआरएनए जुड़ गया राइबोसोम से, पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला बनने लगी, तो जैसे बनने लगी उसकी दर को बढ़ा या घटा सकता है। राइबोसोम क्या करेगा, चाहेगा तो वो प्रोटीन की श्रृंखला बहुत तेज़ी से बना देगा, या चाहेगा तो बहुत आराम से बनाएगा, या प्रोटीन की श्रृंखला बहुत स्लो मोशन में बनाएगा, कोई जल्दीबाजी नहीं, या बनी श्रृंखला को नष्ट किया जा सकता है। या फिर जैसे प्रोटीन की श्रृंखला बन गई कोशिका द्रव्य के अंदर, राइबोसोम अलग हो गया, तो अगर कोशिका को उस प्रोटीन श्रृंखला को पॉलीपेप्टाइड जो श्रृंखला है उसकी आवश्यकता नहीं है तो वह क्या कर देगी, उस पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को नष्ट कर देगी। और यानी कि जो प्रोटीन का लक्षण है, जो डीएनए से प्रोटीन बना, जो लक्षण प्रकट होना था वो चाहे तो कोशिका लास्ट समय में कि जब प्रोटीन बना उसका प्रयोग ना करके उसको नष्ट कर सकती है। तो ये चार तरीके से, कौन-कौन से, अनुलेखन स्तर पे, संसाधन स्तर पे, एमआरएनए का केंद्रक से कोशिका प्रवण में अभिगमन, और चौथा है स्थानांतरीय स्तर से। ये चार तरीके से कोशिका क्या करती है, जीन के लक्षणों को प्रकट करने को नियंत्रित करती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चैनल में नए हैं तो जुड़िएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thank you.